हेलो गाइस आपने SPC Prime इंस्टॉल कर लिया होगा आए जानते हैं लाइव स्ट्रमिंग के लेक्चर किस तरह से प्ले करते हैं लैप्टॉप पे आपको SPC Prime पर क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद आपको YES करना है यूजर ID पासवर्ट टॉप को मिल चुका होगा यूजर में आपका email पासवर्ड में आपको contact नमबर फिल करने के बाद आपको sign in पर क्लिक करना है sign in पर क्लिक करो गया हो जाएगा sign in होने के बाद आपको foundation है enter है तो आपको select करना होगा question अघर्ड पर क्लिक करोगे internet पर क्लिक करने के बाद आपको जातने subject आ आपके तो आपर शो होने लगेगे for example techno taxation का subject है तो मैं taxation पर क्लिक करोगा ay taxation पर क्लिक करने के बाद आपको text should double-click करना है I double click करने के बाद आपको lecture list के नीचे शोंने लगेगे live lecture और pack up lecture आपने subject select कर लिया, subject पर अपने double click किया था, आपने subject select कर लिया है, जैसे text का lecture है, तो यहां पर आपको backup upload होने के बाद आपको यहां पर show होते हैं, यहां पर आपको backup पुरे मिल जाएगे आपको, जैसे live lecture होने के बाद upload हो जाता है, 24-48 hours के अंदर अंदर, फिर आपको यहां प एक पर double click करना होता है आपको अब lecture इस्टार्ट नहीं है तो इसलिए आपको यहां पर बताएगा either you not authorized to view live lecture इसका मतलब है कि lecture start नहीं हुआ है जब live lecture रहेगा तो डारेक्ड आपको यहां पर OK करके live lecture जो है वो ज्वेन हो जाता है OK